हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? मैं हूं विष्णु शर्मा और स्वागत है आपका अपने प्यारे से यूट्यूब चैनल में, the Krishna classes YouTube channel में। आज की क्लास संभव बैच 11वीं क्लास है, जहां हम पढ़ने वाले हैं motioninastraightline, जहां हम पढ़ भी रहे हैं motioninastraightline. और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं स्पेशल केसेस, साथ में PYQs यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस। आ गई मेरी बात समझ में? अब आप कहेंगे कि स्पेशल क्वेश्चंस जो है वो क्या है। स्पेशल केस जो है या स्पेशल क्वेश्चंस कह दीजिए, ये वो है जो पैटर्न बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, यानी एग्जाम में सेम पैटर्न पर बेस्ड हमेशा क्वेश्चंस आते हैं। यदि आपको उस पैटर्न का पता है तो आप डायरेक्टली विदाउट सॉल्व करे हुए, विदाउट कैलकुलेशन से फटाक से चुटकी में आंसर दे पाएंगे। लेकिन यदि वो कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप, ऐसी बात नहीं है कि उस कॉन्सेप्ट का पता नहीं लगा पाएंगे या सवाल नहीं कर पाएंगे, बट वो थोड़ा लेंदी हो जाएगा, और जब वो लेंदी हो जाएगा टाइम लगेगा, और जब ज़्यादा टाइम लगेगा तो आपको पता है क्या होता है, हम टाइम मैनेजमेंट के चक्कर में वहाँ डरने लग जाते हैं जब टाइम कम होता जाता है और सवाल हमसे सॉल्व नहीं हो रहा है, और फिर कॉम्प्लिकेशंस क्रिएट हो जाती है। और एक बार सवाल कॉम्प्लिकेटेड हुआ, हमारा दिमाग ख़राब होना चालू, और उसके बाद में आते हुए सवाल भी हमारे पहुँच से दूर हो जाते हैं, यानी आते हुए सवाल भी हम गलत करके आते हैं। आ गई मेरी बात समझ में? चलिए भाई, इसीलिए हमने आज की क्लास केवल रखी है स्पेशल केसेस के बारे में, जहां हम पैटर्न बेस्ड क्वेश्चंस की बात करेंगे, कुछ आने वाले इंपॉर्टेंट पैटर्न बेस्ड सवालों के बारे में बात करेंगे कि भाई इस टाइप का सवाल पूछा जाता है और इस टाइप का आने का चांसेस बनता है। ठीक है, आगे मेरी बात समझ में? चलिए भाई, तो करते हैं स्टार्ट हमारी क्लास को। टाइम ज़ाया नहीं करेंगे, ज़्यादा खर्च नहीं करेंगे, टाइम हमारे पास कम है। ठीक है, चलिए, प्रीवियस कुछ क्लासों में हम motioninastraightline ही पढ़ रहे हैं। motioninastraightline में हमने बेसिक से स्टार्ट किया, क्योंकि हमारी क्लास में मिलता है जीरो से हीरो वाला लेवल, यानी बेसिक से हाई लेवल। तो यदि आपको कोई भी चीज़ बेसिक से पता होगी, आपका यदि फाउंडेशन मजबूत होगा, तो आप किसी भी टाइप के जो सवाल है उसे आप आसानी से कर पाएंगे, न्यूमेरिकल आपसे बनने लगेंगे और जो physics का डर है वो खत्म हो जाएगा। ठीक है, चलिए, तो फिर हमने पढ़ा बेसिक से कि क्या वेलोसिटी होती है, क्या स्पीड होती है, क्या acceleration होता है, और साथ में पढ़ा हमने क्या ही क्या ही एवरेज वेलोसिटी होती है, क्या फॉर्मूला लगाना है, कुछ हमने पढ़े मंत्रास। मंत्रास यानी स्पेशल कॉन्सेप्ट जिनको लगाते ही चुटकी में बड़े से बड़ा न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाता है। आ गई मेरी बात समझ में? तो आपको यदि मंत्रास सीखना है तो आपको तपस्या करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, और जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतनी मंत्रास पर आपकी पकड़ मजबूत बनेगी और फटाक से सवाल आप करने लग जाएंगे, न्यूमेरिकल से आप डरना बंद कर देंगे। बट उसके लिए आपको फिजिक्स करना पड़ेगा, सुनना है, बोलने या देखने से नहीं आएगी, करने से आएगी। ठीक है, चलिए, तो हमने प्रीवियस क्लास में क्या क्या पढ़ा भाई? प्रीवियस क्लास में हमने पढ़ा इक्वेशन ऑफ मोशंस, कि भाई गति के जो समीकरण होते हैं v बराबर u plus at होता है, s बराबर ut plus half at square होता है। <clears throat> इसके बाद में हमने पढ़ा कि v square बराबर u square plus 2as होता है। ये हमें यूज लेनी है डायरेक्टली कब, जब a हमारा क्या हो, कांस्टेंट हो, यानी त्वरण हमारा कांस्टेंट हो, एक नियत त्वरित गति हो, ठीक है, एसिलरेटेड Motion हो बट acceleration यूनिफॉर्म हो। लेकिन यदि acceleration यूनिफॉर्म नहीं है तो आप क्या करेंगे भाई, आप a को लिखेंगे dv upon dt, फिर आपको यदि v चाहिए तो आप लिखेंगे a dt। ठंड लगी हुई है अभी तक गई नहीं है मेरी, बट क्या करें, क्लास तो लेनी ही पड़ेगी। आगे बात करते हैं, फिर हम आगे बात करें यदि a की वैल्यू हम x के साथ लेना चाहे तो हम लिखेंगे a dv by dx, ये भी हमने पढ़ा था भाई। यदि हम यहाँ पर v square by 2 की बात करें तो हमने पढ़ा कि भाई area of graph a dx, यानी area of graph a x की बात कर सकते हैं। एरिया और डिस्प्लेसमेंट, सॉरी गलती यही कर रहा हूँ मैं, एरिया नहीं सॉरी, acceleration और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ, acceleration और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ यानी a dx हमने यही पढ़ा। फिर हमने इसको आगे सॉल्व किया तो हमने देखा भाई change in kinetic energy divide by m, ये भी हमारा a dx ही होता है, हमने इसको भी पढ़ा। ये सब हमने पढ़ा। आई मेरी बात समझे? यदि आपने नहीं पढ़ा तो आप प्रीवियस क्लास जाकर ज्वाइन करिए, प्रीवियस क्लासेस आप देखिए, तभी आपको इन फॉर्मूलाज पे पकड़ बनेगी और चुटकी में आप सवाल सॉल्व कर पाएंगे। उसके बाद हमने पढ़ा भाई v बराबर होता है dx by dt, यदि आपको x चाहिए तो आप इंटीग्रेशन करेंगे और आप लिखेंगे v dt। ठीक है, मैं तो क्लास में पढ़ाते पढ़ाते भूल ही गया कि मैंने यहाँ पे एरिया बोला था, एरिया नहीं है, ये है acceleration. ठीक है, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना, अब एडिट करने का मेरा विचार नहीं है, तो जो हो गया जो आपके सामने है, कभी कभी टंग स्लिप हो जाती है। क्या है कि मैं इसको कुछ पढ़ाते समय ऐसे ही आज थोड़ी बहुत दिन अच्छा नहीं रहा आज, तो वो बातें दिमाग में वापस घूमने लग गई, तो इस वजह से मुंह से कुछ और ही निकल गया, ठीक है, माफ़ी चाहूँगा, ठीक है। चलिए हम आगे बात करते हैं। फिर हमने एक चीज़ और पढ़ी थी कि भाई यदि आप ए पॉइंट पर हैं और आप बी पॉइंट पर जा रहे हैं और कहीं मिडिल पॉइंट सी है, मिडिल यानी एक्स डिस्टेंस और साथ में x distance, x x distance यानी मिडिल पॉइंट है। यदि यहाँ पर वेलोसिटी आपकी VA है, यहाँ VC है, यहाँ VB है और acceleration आपका कांस्टेंट है, तो आप क्या करेंगे, मिडिल पॉइंट पर वेलोसिटी चाहिए आपको, तो आप लिखेंगे VA square plus VB square upon में 2। हमने ये भी बात की, ठीक है भाई, समझ में आया। यदि हमें एवरेज वेलोसिटी चाहिए होती है तो हमने एवरेज वेलोसिटी भी निकालना सीखा है। सेम डिस्टेंस ट्रेवल करें हम, यदि सेम डिस्टेंस ट्रेवल करें हम, तो हमने we average के लिए भी हमने फॉर्मूला निकालना स्टार्ट किया था और वो फॉर्मूला था, मैं केवल दो डिस्टेंस के लिए लेता हूँ, ठीक है। वेलोसिटी आपकी बनी हुई है v1 v2 करके, यहाँ से यहाँ तक आप v1 velocity से चले गए, आगे v2 velocity से जा रहे हैं, तो आपके पास जो फॉर्मूला आएगा वो आएगा 2 v1 v2 v1 plus v2। ये लीजिए भाई, ठीक है। ऐसे हमने बहुत कुछ सवाल पढ़े, ठीक है। इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन बताता हूं मैं, चलिए भाई इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन निकालते हैं हम आगे। और सवाल यह है, मैं सिंपल सा आपको बता देता हूं ऐसे ही बिना लिखाए हुए। देखो लग गई ना जुकाम, आप भी ध्यान रखो यार, पिछले 20 दिन से बड़े परेशान कर रही है मेरे को, ये निकल ही नहीं रही सारी दवाइयां लेने के बाद। ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, कोई आदमी है, यहां से VA या V1 लिख देता हूं, V1 speed से जाता है, A से B तक चला जाता है, ठीक है, फिर वापस आता है और आते हुए इसकी स्पीड होती है V2। सवाल था फाइंड we average, triple E का सवाल है, AIEEE पहले चलता था ना, AIEEE चलता था, उसी का सवाल है, ठीक है। तो यहाँ पे we average का फॉर्मूला सीधा सीधा देख लो भाई, गया और आया तो वेलोसिटी तो बदली, वेलोसिटी तो बदली, लेकिन डिस्टेंस तो सेम है, डिस्टेंस तो सेम है। और जब डिस्टेंस सेम होती है, acceleration सेम होता है, तो we average का फॉर्मूला ये होता है और सीधा सीधा value v1 v2 v1 plus v2 और मल्टीप्लाई में ये 2, और ये हो गया सवाल क्लियर। छटांग से सवाल कर दोगे आप, लेकिन उसके लिए आपको तैयार होना पड़ेगा, प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए भाई एक दो सवाल और बताते हैं, फिर हमारा जो पैटर्न बेस्ड है उनकी बात करते हैं, पैटर्न बेस्ड क्वेश्चंस कैसे आते हैं, और कुछ IIT NEET में आए हुए सवालों की बात करते हैं। यहाँ पर जो मैं सवाल बताता हूँ, कई बार मैं कहता हूँ EEE है, तो पहले EEE exam चलता था, AIEEE उसका भी आता था, JEE का भी करवाता हूँ, IIT का भी करवा रहा हूँ, मतलब है ना। बट कभी कभी लोग ये सोचते हैं कि सर NEET का तो आप करवाते ही नहीं हो। तो भाई लोगों, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, यदि आप IIT के सवाल करोगे तो आपका एम्स क्लियर होने के चांसेस बढ़ जाएंगे, यानी एम्स में चांसेस बढ़ेंगे आपके एडमिशन होने के। अदरवाइज आप NEET का तो कर ही रहे हो, लेकिन कॉन्सेप्ट आपको सारे आने चाहिए। क्या NEET क्या IIT, सब एक ही है। कुल मिला के बात ये, हमें 11th 12th की physics इतने अच्छे से और इतने कॉन्सेप्चुअली आनी चाहिए ताकि हम NTSE, olympiad या फिर हमारा जो PMT या स्टेट गवर्नमेंट के एग्ज़ाम, मतलब PMT यानी NEET, स्टेट गवर्नमेंट के एग्ज़ाम या प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्ज़ाम, ये सब हम क्लियर कर सके। ठीक है, तो मुझे जो अच्छा लगता है मैं उठा के ले आता हूँ। ठीक है, ठीक है, तो आगे बात करें। चलिए भाई, तो मैं बात कर रहा था कुछ अलग टाइप के सवालों की, है ना। चलिए, सवाल है कि EEE 5 का सवाल है ये मेरे हिसाब से। मुझे तो है ना डेट याद नहीं होती एक तो यार, कितना ही बैठ के लिख लो, सुबह से शाम तक मैं देखता रहता हूँ, केवल डेट याद हो जाए, बट डेट याद नहीं रहती मेरे को। सवाल यह है कि कोई बॉडी मूव कर रही है, कोई वस्तु गति कर रही है, और जब वो गति करती है तो वो जितनी डिस्टेंस चलती है उसे जितना टाइम लगता है, उसके बीच का रिलेशन ये है ax² plus bx। X यहाँ पर डिस्टेंस है, डिस्टेंस t यहाँ पर टाइम है, इनके बीच का रिलेशन ये है। हमें जो रिलेशन देना है, find relation between a instantaneous and v instantaneous, यानी हमें चाहिए इंस्टेंटेनियस यानी तात्क्षणिक त्वरण और तात्क्षणिक वेग में संबंध, वेग में संबंध, ये हमें चाहिए भाई। चलिए निकालना चालू करते हैं। तो डरना नहीं है, बड़ा आसान है। कैसे, यहाँ x है ना, तो आप x के साथ डिफ्रेंशिएशन करना चालू करें, अवकलन करना चालू करें। तो यहाँ पे आप लिखेंगे dt by dx, ठीक है। <coughs> इधर भी आप लिखेंगे d by dx ax square plus bx। अब कई लोग ये कह रहे होंगे कि सर आप यहाँ पर सवाल पूरा क्यों नहीं लिखते हो, क्योंकि लिखने में टाइम चला जाता है, ठीक है।
और अभी हमारी इनकम इतनी है नहीं कि हम स्मार्ट बोर्ड वगैरह अफोर्ड कर सके, और आपसे मैं पैसा कभी लेना चाहता नहीं, ठीक है। तो जैसे जैसे मेरे पास इनकम बढ़ेगी, कुछ व्यवस्था होगी, वैसे वैसे हम यहाँ पर आपकी सुविधा अनुरूप कुछ ना कुछ करते रहेंगे। बट अभी जो है उससे काम चलाना पड़ता है। तो आप सवाल ध्यान से सुन लीजिए करें कि मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, देखो dt by dx, ध्यान से देखना, हमारा वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है dx by dt, यही होता है ना इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 1 बाई we, क्योंकि उल्टा है ये, तो मैं वेलोसिटी को उल्टा करके लिख देता हूँ 1 बाई we. यहाँ पर देखो 2 आगे आ जाएगा भाई, क्या होता है पावर को आप आगे लिखते हो और एक पावर कम कर लेते हो, ये बन गया 2ax और यहाँ पे बन गया b, ठीक है। यदि मैं v लिखना चाहूँ तो मैं यहाँ क्या लिखूंगा, 2ax plus b की पावर -1। अरे इसको घुमाऊंगा तो इसको भी तो घुमाना पड़ेगा, तो पावर हो जाएगी मेरी -1 में, ठीक है भाई। एक काम और करता हूँ, मैं dv by dt निकालता हूँ, लेकिन दिक्कत यह है यहाँ टाइम नहीं है, यहाँ पर टाइम नहीं है। अब मुझे चाहिए acceleration, तो कैसे निकाला जाए, तो dv by dt को मैं एक तरीके से और लिख सकता हूँ, वो तरीका है v dv by dx। इससे रिलेटेड सवाल मैंने पहले भी करवाया था आपको, ठीक है। तो v की वैल्यू रखो भाई, v की वैल्यू ये रही 2ax plus B की पावर -1, ठीक है। फिर d by dx लिखो, d by dx, और v आपका ये रहा, v को आप लिख सकते हो 2ax plus b की पावर -1। तो यहाँ पर मैं लिखूँ a और इसको लिख दूँ 2ax plus b की पावर -1। जब इसे सॉल्व करूँगा तो मैं क्या लिखूंगा भाई, लिखने के लिए सीधा सा है, पावर को आगे लिखो, ये मैंने पावर आगे लिख दी, और जो आपकी पावर है उसमें से आप एक माइनस करो। कहीं हमने गलती तो नहीं करी? नहीं करी भाई, एकदम सही है, ठीक है। एक कम कर दी। अब देखो इसका तो डिफ्रेंशिएशन हो गया, इस वाले का भी तो होगा, अंदर वाले का डिफ्रेंशिएशन भी तो होगा, अंदर वाले का अवकलन भी तो होगा, पूरे का अवकलन फिर अंदर का अवकलन। b का अवकलन जीरो हो जाएगा क्योंकि x नहीं है, इसके पास देखो एक x है, हट जाएगा और हमारे पास बच जाएगा 2a। भाई इंटीग्रेशन डिफ्रेंशिएशन तो आपको पढ़ना पड़ेगा, और a बराबर यहाँ पर आएगा, a ये त्वरण है, त्वरण है आपका, यानी मैं यहाँ पे acceleration लिख देता हूँ। ध्यान से देखो भाई, -1 -1 यहाँ पे सॉल्व करके लिखो तो मैं बनेगा -2, -1 पावर यहाँ पर है, -2 पावर यहाँ पर है, आप यहाँ पर लिख सकते हो 2ax plus B की पावर -3, लिख सकते हो ना। अरे आधार समान है, बेस सेम है, तो पावर ऐड होती है भाई। फिर बचा हमारे पास माइनस और ये बच गया 2a, मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लिख सकता हूँ माइनस का 2a। तो acceleration बराबर, ध्यान से देखो -2a, ये कोई कांस्टेंट होगा, ठीक है। इसको देखो ध्यान से, ये हमारा v है, इसमें पावर है -1, इस पे पावर है -3, यानी मैं v की पावर लिख सकता हूँ 3, तो a directly proportional हो जाएगा v cube के।
ये लो भाई, तो देखो इंस्टेंटेनियस acceleration इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी यानी तात्क्षणिक वेग के क्यूब के समानुपाती होता है, क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, वी के क्यूब के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। आगे मेरी बात सुने, अच्छा सवाल है ना, एग्जाम में आया हुआ सवाल है, कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तो ही आप कर पाएंगे। आगे मेरी बात सुने तो आप नोट कर लीजिए आराम से, ठीक है। वीडियो पोस्ट कर देना चाहिए आपको बीच में और फिर आप लिख लिया करो। साथ ही साथ में कॉपी और पेन हमेशा साथ रखा करो, क्योंकि जितना आप लिखेंगे उतना आप रिदम में आएंगे और जितना रिदम बनेगा उतना आप ढंग से physics को समझना चालू करेंगे, फील आना चालू होगा भाई। फील तभी आएगा जब आप इसे पढ़ेंगे, फील करने की कोशिश करेंगे। यार वो गर्लफ्रेंड को या बॉयफ्रेंड को कैसे फील करते हैं, एकदम आराम से प्यार से बैठते हैं, फिर हाथ पकड़ते हैं, एकदम यहाँ कंधे पे सर रखते हैं, टच होते हैं, फिर फील आता है, है ना, हार्मोन्स एक्टिव होते हैं, अंदर से एकदम प्यार निकल कर आता है। ऐसा लगता है बस यही मेरी जान है, यही मेरा जहान है, यही मेरी दुनिया है, यही मेरा संसार है। उस समय किसी की याद नहीं आती, केवल ऐसे रहता है पकड़ के बैठे रहे एकदम, यही आता है ना। लड़ाई हो जाती है तो केवल वही पल याद रहते हैं, कैसे वो उस दिन हाथ पकड़ के बैठी थी मेरा, बड़ा प्यार करती थी, बट आज वो मुझसे बात नहीं करती है, है ना, ऐसा कुछ होता है ना ऐसा। अब वो तो बात नहीं करती है, अब आप पीछे पीछे भाग जाओ, अपने सेल्फ रेस्पेक्ट का ढंग से क्रियाक्रम कर दो, तब जाके कोई वो बोलेगी आपसे, तब तक आपकी सेल्फ रेस्पेक्ट की धज्जियां उड़ चुकी होगी। तो बेटर है ना इसे गर्लफ्रेंड बनाओ, इसको फील करो, अपने सरहाने इसको लेके सो, तकिए के पास इसकी गोद में सर रखो भाई, फिर देखो कमाल इसका। जब आप इससे इतना प्यार दिखाएंगे, आपके मन में इसके लिए फीलिंग आएगी, और जब ये आपको फील होने लगेगी तो ये भी अपना प्यार दिखाएगी, और जब ये अपना प्यार दिखाएगी आपका selection इस दुनिया में कोई नहीं रोक पाएगा। आगे मेरी बात सुने, याद रहेगा ये बात, हमेशा इधर रखो, क्योंकि एक वक्त जाने के बाद में हमें लगता है कि ये सब बेकार चीज़ें हैं। काश मैं प्यार किताबों से कर लेता, काश मैं प्यार किताबों से कर लेता, तो आज मैं भी अपने मंजिल के पार खड़ा होता। आगे मेरी बात सुने, तो उसके लिए मंजिल के पार जाने के लिए, मंजिल तक जाने के लिए आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी, तभी कुछ होएगा, वरना तो अपना लक्ष्य भटकते रहोगे आप। फिर हमारे साथ होता है, हम मजबूरी के अंदर दे तो लेते हैं, हमसे पेपर क्लियर नहीं होता है, फिर हम एक एक बेकार से कॉलेज में एडमिशन लेते हैं घर वालों की टेंशन में कि भाई घर वाले क्या सोचेंगे, रिश्तेदार क्या कहेंगे, क्योंकि रिश्तेदारों का काम ही है कहना, चूंटियाँ काटना उनकी आदत है, वो आते ही तुम्हें ताने मारेंगे। उनके डर से आप कहीं बाहर किसी ठीक ठाक कॉलेज में एडमिशन लोगे जहाँ पे ठीक ठाक सी पढ़ाई होगी, फिर एक दिन आपका नंबर नहीं आएगा, और जब नंबर नहीं आएगा फिर आप तैयारी करेंगे हाई कोर्ट LDC, LDC, पटवारी, पुलिस कांस्टेबल। अबे जब कांस्टेबल ही बनना था तो 12वीं के बाद ये बीटेक या फिर ये MBBS के लिए 5 साल, NEET के लिए 4-5 साल, ये क्यों वेस्ट किए भाई तूने? सीधा आराम से 12वीं पास करता, किसी अच्छे कोचिंग इंस्टीट्यूट में जाता, पुलिस का कोर्स खरीदता, आजकल तो ऑनलाइन ही मिलता है, पुलिस का कोर्स लेता, तैयारी करता, साल 2 साल में कहीं ना कहीं पुलिस की तैयारी होती रहती है, कहीं ना कहीं पुलिस की वैकेंसी आती रहती है, भरता, पुलिस में बन जाता कांस्टेबल। किसने मना किया था? घर वालों को 5-10 लाख के नीचे देके, जिंदगी के 5 साल खराब करके, घर वालों के सपने तोड़ के क्या अच्छा किया? फिर घर वाले सुकून से रहते हैं बाद में, सुकून नहीं है वो, घर वाले सुकून से रहते हैं वो सुकून नहीं है, वो एक दिलासा है कि चलो कोई बात नहीं, गवर्नमेंट जॉब लग गया। क्योंकि हमारे यहाँ पे, हमारे समाज में गवर्नमेंट जॉब यानी सेटलमेंट, हम ये सोचते हैं इंग्लिश मीडियम यानी हाई वैल्यू जो रहती है। अबे हाई वैल्यू नहीं है वो, इंग्लिश मीडियम में तो हाई वैल्यू हो गई क्या? क्रीम क्रीम होती है, समझ गए? इसका मतलब तो पुराने साइंटिस्ट जो अच्छे अच्छे गरीब परिवार से पढ़ के आए वो तो आने नहीं चाहिए थे। तो हम इंग्लिश मीडियम जैसे स्कूलों के पीछे भाग रहे होते हैं, हिंदी मीडियम को हम समझते हैं तुच्छ, एकदम कोई मतलब नहीं है। अरे कैसे मतलब नहीं है भाई? वो हिंदी मीडियम का बच्चा उस इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे को पछाड़ के रख देगा, फाड़ के रख देगा। उसका टैलेंट तो देखो आप, talent Hindi medium English medium का नहीं होता यार, टैलेंट तो गूंगे लोगों का भी होता है। अरे भाई जिसको बोलना नहीं आता तो वो तो ना हिंदी बोल पाता है ना इंग्लिश बोल पाता है, लेकिन उसे उसमें टैलेंट है तो वो एक अच्छे खासे मोटे शरीर तगड़े आदमी को फेल कर देता है और उससे आगे निकलकर सक्सेस होकर बताता है। जो डिसेबल्ड है बेचारे, भगवान ने जिनको ऐसा बना दिया है, कुछ ना कुछ, कभी किसी के हाथ कट गया या हाथ नहीं है, किसी के एक आंख नहीं है, कुछ ना कुछ डिसेबिलिटीज है, वो मेहनत करते अपना नाम कमाते हैं, उनसे पूछो यार। तो talent Hindi medium English medium का मोहताज नहीं है। सर्वगुण संपन्न हो ये जरूरी भी नहीं है। आजकल तो सर्वगुण संपन्न बहुएं नहीं होती। अरे आजकल नाटकों के अंदर सर्वगुण संपन्न बहुएं नहीं होती यार, जो तुम्हारे सीरियल्स होते टीवी वाले, रियल लाइफ में नहीं होती, रियल लाइफ में कहां से होगी? समझ गए? चलिए अब आ जाओ फटाफट बात करते हैं, टाइम नहीं है इतना हमारे पास। पढ़ो, कुल मिला के बात इतनी सी है, ठीक है। चलिए भाई थोड़ा सी आगे बात करें, चलिए तो ध्यान से देखना। <coughs> यदि आप गाड़ी चला रहे हैं, ये आपकी गाड़ी है, आजकल तो इलेक्ट्रिक का जमाना है, ये लो, ये आपकी गाड़ी है। आप पीछे से पता नहीं किस स्पीड से चलते हुए आए थे, लेकिन इस पॉइंट पर आपकी स्पीड है v। कितनी है? V। आपने देखा कि भाई साहब ये एक लड़की या लड़का जो भी है ये यहां से गुजर रहा है, यहां से गुजर रहा है, और इसको देखते ही आपने लगाया ब्रेक।
आपने लगाया ब्रेक और इसकी डिस्टेंस आपसे है एस दूरी पर, ठीक है। आपने ब्रेक लगाया तो मैं यहाँ पहियों के बीच में इधर लिख देता हूं, आपने ब्रेक लगाया एफ, एफ कांस्टेंट है, यानी आपने फिक्स फोर्स लगाया, नियत फोर्स लगाया, कांस्टेंट फोर्स लगाया, और जब एफ कांस्टेंट है इसका मतलब ए भी क्या है आपका कांस्टेंट है, और ए का डायरेक्शन एफ के डायरेक्शन में होगा। और डायरेक्शन के बारे में हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था प्रीवियस क्लासेस में, तो आप पहले वो देखना, उसके बाद यहां तक आना, ठीक है। आगे देखो, और आपकी गाड़ी रुक गई है, आपकी गाड़ी रुक गई है, ठीक है, क्लियर है, सही बात है भाई, गाड़ी यहां पर रुक गई, बच्चे को आपने बचा लिया, ठीक है। एक गाड़ी और आ रही है पीछे से, एक गाड़ी और आ रही है पीछे से, एक गाड़ी और आ रही है पीछे से, और उसको मैं यहां लिख देता हूं, ये एक और गाड़ी है, कहीं एक और गाड़ी है, ये एक और गाड़ी है, ये लो, और इसकी स्पीड आपकी स्पीड से n times ज्यादा है। कितने टाइम्स ज्यादा है? n time, यानी आपकी एक वी है तो ये एन वी है, n into we. अब ये एक गुना भी हो सकती है, दो गुना भी हो सकती है, तीन गुना भी हो सकती है। लड़की अभी भी यहां पर है, या जो भी लड़का है, जो भी एक यहां पर इंसान है वो यहां पर खड़ा है, ठीक है। इस गाड़ी वाले को भी ब्रेक लगाना पड़ेगा क्योंकि इसे भी इसे बचाना है। तो नियम यह कहता है कि यदि सेम फोर्स लगाए, इसका भी फोर्स वही हो जो इस पे लगा है, इसने भी वही त्वरण लगाया है, इसने भी वही फोर्स लगाया है, इस गाड़ी पे भी वही acceleration काम कर रहा है, ठीक है, जिसे हम रिटार्डेशन बोलते हैं, मंदन बोलते हैं, डिसिलरेशन बोलते हैं, ठीक है। इसे भी गाड़ी रोकनी है तो ये सेम फोर्स लगाकर, सेम फोर्स से ब्रेक लगाकर गाड़ी को रोकना चाहता है, तो बताओ कितनी दूरी से ब्रेक लगाए कि ये यहां तक पहुंच जाए और ये आदमी बच जाए, ठीक है। आगे मेरी बात समझ में? चलिए तो हम हमारे हिस्से की बातें करते हैं। आप कहेंगे वाह वाह सर तो पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, है ना। चलिए भाई अब करेंगे, आपके लिए कुछ तो करना ही पड़ेगा। तो थोड़ा सा आप ध्यान से देखना, सवाल अच्छा खासा है, कोई दिक्कत नहीं है, बस आपको सॉल्व करना है। मैं आपको डायरेक्ट कॉन्सेप्ट बताता हूँ, आप चाहो तो अपने जो इक्वेशन ऑफ Motion है वहाँ से सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पे देखो, यदि फोर्स सेम है और वेलोसिटी n times है तो जो ये s होगा वो n square s हो जाएगा, n square s हो जाएगा भाई। ये लो, इसे इतनी डिस्टेंस पहले से ब्रेक लगाना पड़ेगा तब जाके यहाँ पर पहुंचेगा। अब आप कहेंगे सर कॉन्सेप्ट तो आपने डायरेक्ट दिया है, ये मंत्र है, मंत्र।
यानी डायरेक्ट फॉर्मूला पैटर्न बेस्ड, यहां से सवाल बनेगा। मैंने ये कहां से आया मैंने इसलिए नहीं बताया क्योंकि वो टाइम खाता हमारा और थोड़ा टाइम लगता हमें, इसलिए मैंने फिर उसे नहीं बताया। ठीक है, आप ये मत सोचना हेलो सर तो बताइए ही नहीं, आप चाहो तो देख सकते हो। देखो चलो मैं बता ही देता हूँ यार, we square बराबर होता है u square plus 2as। जब ये गाड़ी यहाँ पर रुक जाएगी तो फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी 0, इनिशियल वेलोसिटी इसकी v है तो मैं यहाँ लिख देता हूँ we square और प्लस 2 इंटू ए, ए अपोजिट है ना भाई, भाई v इधर है तो a opposite है। यदि आप इधर का डायरेक्शन पॉजिटिव लेते हो तो इधर का डायरेक्शन आपका नेगेटिव हो जाएगा, माइनस का a into S, और जब आप इधर लेकर आओगे तो ये बनेगा 2as equals to v square. बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा, बनेगा ना, अरे बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा। तो s की वैल्यू क्या हो जाएगी, v square by 2a। अब ये गाड़ी भी ब्रेक लगाना चाहती है तो आपको इसका भी s चाहिए, तो ये गाड़ी जब ब्रेक लगाएगी तो इस गाड़ी की वेलोसिटी कितनी है, nv। भाई इसकी v थी तो आपने फॉर्मूला बनाया v square by 2a, इसकी वेलोसिटी है nv, तो आपको v square की जगह लिखना पड़ेगा n into we, आपकी जो स्पीड है वही लिखनी पड़ेगी, यानी वेलोसिटी है, और नीचे लिखोगे आप 2a। और अब आपका जो s का फॉर्मूला है वो बनेगा n square v square by 2a, लेकिन v square by 2a तो होता है s, पहली गाड़ी का s यानी s1, ये दूसरी गाड़ी का है तो मैं लिख देता हूँ s2 और ये बन जाएगा s1। ये लीजिए, सिंपल सी बात है, यानी दूसरी गाड़ी की डिस्टेंस n square s होगी। तो यदि ये गाड़ी ब्रेक लगाती है और s distance पे खड़ा आदमी बच जाता है तो सेम फोर्स सेम acceleration लगाने पर, सेम फोर्स लगाने पर, सेम फोर्स से ब्रेक लगाने पर जिसकी स्पीड nv है उसे ये brake n square s distance पहले से लगाना पड़ेगा, तब ये यहां से यहां तक जाके इस आदमी को बचा पाएगी। अब मैं आपको इसके सवाल बताता हूं, ठीक है, समझ में आया? चलिए चलिए भाई चलिए, एक सवाल बताते हैं अपन फटाक से, ठीक है, इसी पर बेस्ड क्वेश्चन उठाते हैं अपन। ठीक है भाई, ठीक है, चलिए AIEEE 2003-2004 के सवाल में बता रहा हूं आपको, ठीक है, आगे बात करते हैं। ये जो गाड़ी है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ भाई, ये जो पहली गाड़ी है 1 नंबर, ये है गाड़ी 2 नंबर। पहली गाड़ी है, पहली गाड़ी की जो स्पीड है वो है 50 किलोमीटर पर घंटा, ठीक है। ये ब्रेक लगाती है और ब्रेक लगाने के बाद इसकी जो डिस्टेंस है वो है 6 मीटर। दूसरी गाड़ी है उसकी स्पीड है 100 किलोमीटर पर घंटा, इसकी है 100 किलोमीटर पर घंटा। तो बताओ ये कितनी दूर जाकर रुकेगी? दूसरी गाड़ी ब्रेक लगाने पर कितनी दूर जाकर रुकेगी? तो पहली गाड़ी 50 किलोमीटर पर घंटे से चल रही है और आपने फोर्स लगाया है और वो जाकर रुक गई है 6 6 मीटर डिस्टेंस पर। कितने पर? 6 मीटर डिस्टेंस पर। तो सेम फोर्स लगाया जाए, यहां पर भी फोर्स कांस्टेंट है, यानी आपकी ए की वैल्यू कांस्टेंट है, समझ जाना इस बात को। जितना डिसिलरेशन यानी मंदन इस पर है उतना ही मंदन इस पर है, जितना ही डिसिलरेशन इस पर है, जितना त्वरण इसका है उतना ही त्वरण इसका है, जितना बल इस पर लगाए उतना ही बल इस पर लगाए। तो ये गाड़ी कितनी दूर जाके रुकेगी? सिंपल सी बात है, यहाँ देखो आपको मैं फिर कह रहा हूँ V2 बराबर क्या है, 2 इंटू V1, यानी 50 का डबल है, ठीक है। तो डिस्टेंस क्या होगी, n square S1, यानी n यानी कितने गुना, 2 गुना ही तो है, तो 2 का स्क्वायर हो जाएगा। S1 यहाँ पर कितना है, 6 मीटर है, तो आप 6 लिखोगे और 4 इंटू 6 यानी ये गाड़ी 24 मीटर दूर जाकर रुकेगी। आया नहीं आया सवाल समझ में? सिंपल सा सवाल है। एक और ले चलो, सवाल जो आया हुआ है उसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। एक अगला सवाल है, ये शायद 2003 का या 4 का होगा, फिर उसके अगले साल भी आया कि यहां पर स्पीड है 60 किलोमीटर पर घंटा और डिस्टेंस आपको दे दी 2 मीटर, इसको इसने कर दिया डबल, तो ये कहां जाकर रुकेगी? ये डबल हुए ना, ये डबल हुए तो ये 4 गुना होएगा, क्योंकि जितना गुना स्पीड होती है उस गुने का स्क्वायर कर दो उतनी डिस्टेंस होती है। यानी ये डबल हो गए तो ये 4 गुना हो जाएंगे, 2 का स्क्वायर, ठीक है, तो 4 इंटू 2 ये 8 मीटर जाके रुकेगा। आया नहीं आया मजा? दो सवाल हो गए देखो फटाक से। चलो एक सवाल और करते हैं, ठीक है, ध्यान से देखना भाई, ठीक है। इसी पैटर्न पे बेस्ड बता रहा हूं मैं, वरना आप कहोगे सर कैसे कैसे सवाल आप करवाते हो। अरे भाई मैं तो सीधा ही करवा रहा हूँ, आपको आना चाहिए तभी मजा आएगा, नहीं तो आप बैठे ही रह जाओगे, ठीक है। चलिए भाई, चलिए भाई, ठीक है, देखिए थोड़ा ध्यान से देखना भाई। मैं कहूं कि ये जो गाड़ी है इसकी स्पीड है u, same case है, ठीक है, u, और ये जो गाड़ी है जो इसके पास से है या गुजर रही है उसकी स्पीड है 4u। कितनी है? 4u, 4u speed है, यानी 4 गुना स्पीड है। तो बताओ S1 और S2 का अनुपात कितना होगा, यानी ये गाड़ी कितनी दूर जाकर रुकेगी ब्रेक लगाने पर और ये गाड़ी कितनी दूर जाकर रुकेगी, जबकि दोनों का ए सेम है, दोनों के ब्रेक पर जो फोर्स लगाया गया है वो भी सेम है। यानी ये केस तब लगेगा जब आप सेम फोर्स से गाड़ी को रोकना चाहेंगे, सेम फोर्स से गाड़ी को रोकना चाहेंगे। थोड़ा सा ध्यान रख लेना कॉन्सेप्ट का, मैं किस जगह कॉन्सेप्ट लगा रहा हूँ, ठीक है। तो भाई u की स्पीड वाली गाड़ी कहीं पर जाके रुकती है तो हम उसको बोलते हैं S, कोई डिस्टेंस S है।
उससे 4 गुना स्पीड वाली गाड़ी सेम फोर्स लगाने पर यदि रोकनी है तो वो कितनी दूर जाकर रुकेगी, तो वो रुकेगी, ये एस है तो पहले ये चेक करो कि स्पीड कितने गुना है, स्पीड 4 गुना है तो इस 4 का करो स्क्वायर और सेम डिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर दो, यानी एस से एस चला जाएगा और आपके पास बचेगा 1/16 यानी 1:16। तो दोनों गाड़ियों पर यदि ब्रेक लगा दिया जाए तो दोनों रुकते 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 जितनी दूरी चल जाएगी उनका अनुपात होगा 1:16, 1:16। यानी ये गाड़ी यदि 1 मीटर चलती है तो ये 16 मीटर चलेगी, 16 गुना ज़्यादा दूर जाएगी। आई मेरी बात समझ में, बैठ गया दिमाग में? ये है पैटर्न बेस्ड सवाल, ठीक है, जो ऑलमोस्ट हर बार आपको मिलेंगे। समझ में आया? चलिए एक और बात करते हैं। देखो भाई क्रैश कोर्स है इसलिए, बट मैंने यहाँ पे बता दिया है फिर भी, इसलिए हम डायरेक्ट फॉर्मूलाज की बात कर लेते हैं। यदि आपको किताबों में ये फॉर्मूला मिलता है बहुत अच्छी बात है, बट इनका कॉन्सेप्ट यदि आपको नहीं समझ में आता है, वैसे तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, बड़े काम की चीज़ है, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी भी है, ठीक है, बट फिर भी हमें पता होना चाहिए सब कुछ, तभी हम आगे बढ़ेंगे। और इस टाइप के सवाल अप्रोक्सीमेटली लगभग लगभग आते ही आते हैं, इसलिए मैंने इनको स्पेशल केस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के नाम पे आपको पढ़ाया है, ठीक है। चलिए ऐसा ही एक केस और बता देता हूं मैं, जब आपका एक कांस्टेंट हो। अभी हम बात कर रहे हैं केवल एक कांस्टेंट की, मैंने यहाँ पे जो 3 इक्वेशन लिखी थी वो, उसके बाद अवकलन समाकलन यानी कैलकुलस मेथड वो हम यूज करेंगे, ग्राफ वाले सवाल आएंगे तो एक क्लास हमारी केवल पर्टिकुलर ग्राफ पर बेस्ड रहेगी कि ग्राफ वाले सवाल किस टाइप से आते हैं और उन्हें कैसे सॉल्व किया जाता है, ठीक है। चलिए देखो भाई, आप यहाँ पर हो, मैं इस गाड़ी को देख लेता हूँ, क्या गाड़ी से क्या है थोड़ा सा सही बन जाता है मैटर। ये गाड़ी है, ठीक है, ये यहाँ से जा रही है भाई, जा रही है you speed से, इसका acceleration है ए कांस्टेंट है, ए कांस्टेंट है, जा रही है गाड़ी। अब ये मत कहना किधर सर तेज स्पीड में धीरे स्पीड में, गाड़ी तेज स्पीड भी समझ सकता हूँ मैं, acceleration ये लो, दोनों सेम डायरेक्शन में है यानी स्पीड बढ़ रही है। तो ये 0 सेकंड पे स्टार्ट हुई यहाँ से, और जैसे ही 1 सेकंड कंप्लीट हुआ ये पहुंच गई यहां पर, यानी यहां से यहां तक डिस्टेंस हो गई S1, S1, S1। फिर 1 सेकंड खत्म हुआ और दूसरा सेकंड चालू हुआ, फिर ये आगे चली और कहीं पर जहां पर 2 सेकंड हो गए इसको, जस्ट वहां पर पहुंचते पहुंचते इसने इस और इस पॉइंट के बीच में S2 distance travel कर ली, यानी पूरी डिस्टेंस हो गई आपकी S1 plus S2। मैं कहूं कि केवल दूसरे सेकंड में, सेकंड में, यानी दूसरे सेकंड में ये कितनी दूर चली, तो दूसरे सेकंड में ये चली केवल S2 दूरी पर। पहले सेकंड में कितनी दूर चली, ये चली S1 दूरी पर। 0 से 2 सेकंड में कितनी दूर चली, ये चली S1 plus S2 दूरी पर। भाई एक सेकंड में ये S1 ही तो चली, फिर केवल दूसरे सेकंड में ये चली S2 दूरी पर, ठीक है। और 0 से मतलब जहां से स्टार्ट हुई है वहां से पूरे सेकंड यानी 2 सेकंड तक, 2 सेकंड चली ना, कितनी चली, S1 plus S2 दूरी तक चली। सही बात है। तो सवाल पूछा जाएगा आपसे, एक सेकंड में कितनी दूर जाएगी, 2 सेकंड में कितनी दूर जाएगी S2 दूरी, 3 सेकंड में कितनी दूर जाएगी S3 दूरी, nth second में कितनी दूर जाएगी, nth second में कितनी दूर जाएगी, तो मैं लिखूंगा Sn। अब Sn का फॉर्मूला कैसे निकाला जाए, Sn का फॉर्मूला कैसे निकाला जाए, कॉन्सेप्ट को यहां से देखो भाई। आप 2 सेकंड में दूरी तय करते हो S1 plus S2, जिसे मैं S लिख देता हूं, यानी कुल दूरी, कुल दूरी। लेकिन यदि मैं कहूं केवल सेकंड वाले सेकंड में आप कितनी दूरी चलेंगे, सेकंड वाले सेकंड में, तो आप क्या करोगे, पूरी दूरी लिखोगे, पूरी दूरी आपकी S है, उसमें से आप सेकंड वाले समय से जस्ट पहले वाले समय तक की दूरी यानी यहां तक की, यानी आप S1 को माइनस कर देंगे, आपके पास सीधा S2 निकल कर आएगा। सही बात है कि नहीं? सही बात है, सिंपल सी बात है, कोई दिक्कत ही नहीं है, यही होगा। तो यदि आप S लिखते हो तो S1 plus S2 लिखोगे, तीसरे सेकंड के लिए S3, S4, ऐसे ऐसे चलते तक Sn लिखोगे। तो थोड़ा ध्यान से देखना, S1 plus S2 ऐसे ऐसे चलोगे, यानी देखो 4, 4 में से 1 कम 3, 3 में से 1 कम 2, 2 में से 1 कम 1, तो यहां पर आएगा Sn minus 1 और ये लिखोगे Sn, ये लिखोगे Sn, उसमें से 1 कम, फिर 1 कम, फिर 1 कम, तो यही निकलेगा। ध्यान से देखो, यदि आपको दो दूरी दी हुई है, दो दी हुई थी आपको S1 और S2, और आपको क्या किया, केवल दूसरे सेकंड का पूछा, केवल इतना सा पूछा, तो आपने क्या किया, इतने में से इतना घटा दिया, ये बच गया, इतने में से इतना घटा दिया, ये बच गया। यदि मैं इसको दूसरा सेकंड ना बोल के n second बोलूं, क्या बोलूं, n second, तो इससे एक कम सेकंड कितना होगा, n minus 1 second, यही होगा, यही होगा, ठीक है। ये जो डिस्टेंस होगी हो जाएगी, ध्यान से देखना, ये सेकंड की डिस्टेंस हो जाएगी Sn और ये हो जाएगी Sn minus 1, और टोटल डिस्टेंस को मैं अभी लिख सकता हूं S बराबर Sn plus Sn minus 1, एक की जगह और दो की जगह मैंने ऐसे लिख दिया। सही बात है, कुछ गलत थोड़ी किया, इसको थोड़ा ढंग से लिख देता हूं।
SN minus 1, यानी एक था वहां पे SN minus 1 लिख दिया और यहाँ पर लिख दिया SN। यही किया ना, यही किया ना, कोई बात नहीं। मुझे चाहिए केवल SN, तो मैं कैसे लिखूंगा S, इसको इधर ले जाऊंगा SN minus 1, यानी मुझे केवल ये चाहिए, n second का चाहिए, तो मैं पूरी में से इतनी माइनस कर दूंगा, केवल ये निकल कर आएगा। यही था ना, पूरी में से इतनी माइनस कर दूंगा, केवल ये निकल कर मेरे पास आ जाएगा। और इसके लिए मैं लगाऊंगा फॉर्मूला। क्या लगाऊंगा? फॉर्मूला। क्या लगाऊंगा? फॉर्मूला लगाऊंगा। और जब मैं फॉर्मूले की बात करूं तो मैं लिखूंगा SN बराबर S total दूरी माइनस SN minus 1। तो टोटल दूरी आपने कितने समय में देखी भाई? तो ध्यान से देखो, S का फॉर्मूला होता है UT plus half AT square, A आपका कांस्टेंट है। तो देखो यहां पर आपको चाहिए पूरी दूरी, पूरी दूरी में आपको समय लगा टोटल n second. कितने लगा? N second. एक होता है n second, एक होता है nth second, यानी एक होता है 2 सेकंड, 0 1 2, एक होता है केवल 2 सेकंड, यानी 1 सेकंड के बाद और 2 सेकंड खत्म होता हुआ तब तक, केवल वो 1 सेकंड की बात चल रही है, एक के बाद और 2 खत्म हो रहा है तब तक, यानी 3 से पहले तक, तो 1 सेकंड हुआ ना, सही बात है। चलिए, तो हमने क्या किया, पूरी दूरी हम चले n second तक, तो मैं n time लगा, तो मैंने फॉर्मूला लिखा u into time की जगह लिख दिया मैंने n my plus half a n square. ये तो हो गया आपका इधर s का फॉर्मूला। फिर मुझे एक कम सेकंड के लिए चाहिए, और एक कम सेकंड का फॉर्मूला आप क्या लिखेंगे, मैं इधर किधर लिखूं, इधर जगह नहीं है मेरे पास, चलो मैं इसको थोड़ा सा इधर लिख देता हूँ। इधर s बराबर S N minus, sorry ये लिखना था ना मुझे, हाँ SN चाहिए, इधर ले आओ SN minus 1, ठीक है। और s का फॉर्मूला होता है ut plus half A t square. तो यदि मुझे SN minus 1 के लिए चाहिए, एक सेकंड कम के लिए चाहिए, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा u और टाइम मेरे को चाहिए n minus 1, ठीक है, प्लस हाफ ए की जगह आपने a लिख दिया, देखो t square है, t आपका है n minus 1 का होल स्क्वायर। ये लीजिए भाई, मैं इसको ऐसे बना देता हूँ, ठीक है, ये लीजिए। अरे ये फ़ोन खा गए मेरे को, एक मिनट मैं पहले फ़ोन काटता हूँ। चलिए भाई चलिए, अब क्या करें, शाम का टाइम हो जाता है पेरेंट्स का, क्योंकि ऑफलाइन कोचिंग भी चलती है ना, तो पेरेंट्स का, मेरे घर वालों का, दोस्तों का, सबका ही फ़ोन आता है, आपको पता है दोस्त।
बाहर पढ़ने वाले कहीं ना कहीं किसी चाय की टपरी पे बैठे होंगे, क्योंकि वो चाय की टपरी हमारे दोस्तों की एक अच्छी यादें, एक अच्छा समय बिताने की एक अच्छी जगह होती है, जहां हमें अपना बचपन यानी कॉलेज वाली लाइफ वो याद रहती है, जहां नए नए किस्से जुड़े जाते हैं, नए नए किस्से बनाए जाते हैं, और उसी से हमारी बाद में जब पूरी लाइफ निकलती है केवल हम उन्हीं किस्सों को याद करते हैं। तो कुछ ऐसा ही हमारे साथ भी होता है, समझ रहे होंगे आप। अब देखो मैंने physics तो पूरी कर दी है। जब आप इसे सॉल्व करोगे तो केवल nth second के लिए चाहिए हमें, किसके लिए चाहिए? Nth second के लिए। मैं n second लगा लेता हूँ, n second केवल इतनी सी, n second यहाँ से यहाँ तक। ये जो n second की जो आपके पास डिस्टेंस आएगी वो आएगी u plus a by 2 2n minus 1। ये आपका फॉर्मूला निकल कर आ गया है। जब आप इसे सॉल्व करोगे, physics मैंने बता दी है, ये केवल मैथमेटिक्स है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे देखो un से un cut जाएगा, फिर आपके पास केवल u बचेगा जो मैंने यहाँ पर बचा लिया है। an square है, यहाँ पे भी आप खोलोगे an square को तो आपके पास an square से an square cut जाएगा, और जब आप कॉमन लोगे तो आपके पास निकल कर ये आएगा, क्योंकि आपके पास एक टर्म तो बचेगी 2an ऐसा करके, और एक आपके पास बचेगी 2n, एक मिनट, हाँ सही बात है, सही बात है, और एक टर्म आपके पास बचेगी 2, कुछ ऐसा सॉल्व करोगे आप ऐसे बचेगी, और फिर आप कॉमन वॉमन लोगे तो आपके पास लास्ट में निकल कर ये बच जाएगा। ठीक है, तो ये फॉर्मूला आप ध्यान से देख लेना। ये हमारा हो गया है मंत्र। मंत्र मैं इसलिए बोलता हूँ क्योंकि किताबों में भी लिखा होता है, ऐसी बात नहीं है मैंने कोई नया सा इजाद किया है, कोई नया ही मंत्र किया है कि आपने मंत्र बोला हो और फिर उसके बाद में फूंक दिया और काम चालू। नहीं, मंत्र इसलिए बोलते हैं क्योंकि स्पेशल कॉन्सेप्ट होते हैं, आप इन्हें याद करो, लेकिन इन्हें लगाना भी आपको आना चाहिए, और वो तभी आएगा जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। इसलिए मैं पूरा कॉन्सेप्ट के साथ आपको बताता हूँ। ठीक है, चलिए समझ में आया? चलिए भाई फिर फटाक से एक सवाल मार लेते हैं इसके ऊपर, फटाक से फटाक से फटाक से। IIT 2004 का सवाल मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्लास में हम और कुछ स्पेशल क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे। हम पढ़ेंगे मोशन अंडर ग्रेविटी। ग्रेविटी के अंडर में यदि हम मोशन करें, यानी नीचे से ऊपर जाए, ऊपर से नीचे आए, तो क्या क्या होने वाला है। और एक बात और मैं बता दूं, वो क्लास शानदार धमाकेदारी होने वाली है। क्यों आप कहेंगे क्यों? क्योंकि वहां पर मैं आपको कुछ स्पेशल कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं। हम सवाल करेंगे फ्लूइड मैकेनिक्स के। फ्लूइड मैकेनिक्स हमारे जो चैप्टर है वहां के, जो IIT में मेंस में आते हैं, NEET में सवाल आते हैं, और हम वहाँ पे फ्लूइड मैकेनिक्स छोटा चैप्टर नहीं है, बड़ा चैप्टर है देखा जाए तो वहाँ पर कंफ्यूज होते हैं। वहाँ पर पहुँचते पहुँचते तक हम वैसे भी ये स्टार्टिंग चैप्टर है, इनके फॉर्मूलाज भूल जाते हैं। तो मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से इन बेसिक फॉर्मूलाज की मदद से हम बड़े से बड़े टफ से टफ चैप्टर के सवालों को कर सकेंगे। ठीक है, बट उसके लिए आप पहले अब तक की हुई सभी क्लासेस आप चेक कर लेना, देखना। ठीक है, चलिए तो आपके लिए एक सवाल देखते हैं।
सवाल यह है कि एक गाड़ी जा रही है, मेरे को तो एक गाड़ी नजर आती है जब भी देखता हूँ, क्या करूँ, सोचता हूँ मम्मी के लिए एक गाड़ी खरीदूंगा, लेकिन जब कमाऊंगा तब करूँगा। अब कमाने के लिए मुझे पैसे उगाने पड़ेंगे, बट वो मैं ऑफलाइन से कमा लूँगा। आप तो भी पढ़ाई पे ध्यान दो, पढ़ो लिखो, IAS YAS बनो। अरे वाह, मिर्जापुर सीरीज याद आ गई। पढ़ो लिखो, घर वालों का नाम रोशन करो, ठीक है। चलिए, तो भाई ये गाड़ी जा रही है आपकी, जा भाई, जब ये चलती है तो इसकी स्पीड है u और ये रेस्ट से चलती है। कहाँ से चलती है? रेस्ट से, यानी इसकी प्रारंभिक स्पीड है 0 और इसका acceleration है a और आपने इसको चालू कर दिया भगाना। ये जा रही होगी कहीं ना कहीं, ऐसे करते करते 1 सेकेंड, फिर 2 सेकेंड, फिर 3 सेकेंड। हमें इसका रेशियो निकालना है nth second का और एक n plus 1 second का, n plus 1 second का। यानी मैं इसको सिंपल भाषा में बोलूं, यदि कई लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं तो देखो, यहां से यहां तक लगा इसे 1 सेकेंड, यहां से यहां तक लगा इसे 2 सेकेंड, यहां से यहां तक लगा इसे 3 सेकेंड, पूरा लगा 3 सेकेंड, इतने से मैं केवल इसे 1 सेकेंड लगा, एक ही तो लगा, अरे 1 2 3, यहां से यहां तक 1 सेकेंड लगा, यहां से यहां तक 1 सेकेंड लगा, यहां से यहां तक 1 सेकेंड लगा। मैं इसको मानूं SN second, यानी केवल ये सेकंड को मैं SN लिखूं, सॉरी n second लिखूं तो डिस्टेंस हो जाएगी SN। तो इसके अगले वाला क्या होगा, देखो एक फिर प्लस हो गया, फिर प्लस हो गया, यानी ये टाइम हो जाएगा n plus 1 second और ये डिस्टेंस हो जाएगी Sn plus 1। यानी हमें इन दोनों डिस्टेंस का रेशियो चाहिए, एक यहां से यहां तक, एक यहां से यहां तक, 1 सेकेंड में और फिर उसके अगली सेकेंड में। अब हमने यहाँ पे फॉर्मूला लिख देना है और फॉर्मूला सीधा सा है, u plus a by 2 2n minus 1 divide u plus a by 2 2n minus 1। मैंने लिख दिया। प्रारंभिक स्पीड 0 है तो u की जगह मैं 0 लिख देता हूं और कोई मतलब नहीं है 0 का, तो मैंने इसको मिटा भी दिया। कब का सवाल है? IIT 4 का सवाल है, IIT 4 का सवाल है, ठीक है। अब हमारे पास ये बचा a by 2 से a by 2 भी उड़ा दिया। ध्यान से देखना भाई, n second चाहिए, n second, n तो ना n second, तो n की जगह n रखो, आप लिखोगे 2n minus 1, ठीक है। यहां पर n plus 1 अगले सेकंड की बात चल रही है तो ये तो n second है, इसके अगला चाहिए तो आप इस n की जगह उठा के रख दोगे केवल n plus 1। बड़ा आसान सा है ये, ठीक है। आपको जिस भी सेकंड के लिए चाहिए, n के लिए चाहिए तो आप n लिखो, n minus 1 चाहिए तो यहाँ पे 2n minus 1 लिख दो बस। n minus 2 चाहिए तो इस n की जगह n minus 2 लिख दो। बड़ा फटाफट आसानी से सवाल आप कर लेंगे। मैं इसलिए ये सब बता रहा हूँ क्योंकि जिनको बायो वाले स्टूडेंट है, labassistant की तैयारी कर रहे हैं, 2ndgrade की तैयारी कर रहे हैं, बट उनको physics छोड़े हुए बहुत टाइम हो गया है, उनको ये पता नहीं है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं। IIT वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि वो मैथ से पहले से ही पढ़े हुए रहते हैं इन सब चीज़ों को, उनकी मैथ वैसे ही शानदार होती है, ठीक है। चलिए, तो मेरे को चाहिए n plus 1 अगले सेकंड के लिए, तो इस n की जगह मैंने n plus 1 लिखा, ठीक है, n plus 1, मैं इसको n plus 1 धीरे से लिख देता हूँ, छोटा सा लिख देता हूँ, और यहाँ पे माइनस का 1 लिख देता हूँ। जब मैं इसे सॉल्व करूँगा तो ये तो 2n minus 1 बनेगा, जब मैं इसे सॉल्व करूँगा तो ये बनेगा 2n plus 2, 2 को इधर मल्टीप्लाई करो रे भैया, 2n, फिर आगे 1 से मल्टीप्लाई किया तो फिर 2 बन गया, और फिर ये बन गया माइनस 1। ध्यान से देखो, ये बनेगा 2n minus 1, 2 में से 1 गया तो 1 बचेगा, ये बनेगा 2n plus 1। कहानी खत्म। यानी आपका जो Sn n second का और उसके अगला सेकंड यानी n plus 1 second का रेशियो बनाना है आपको, तो आप लिखेंगे 2n minus 1 2n plus 1। अब मैं ऐसे बोलूँ कि मुझे एक तो फर्स्ट सेकंड का, एक मुझे सेकंड सेकंड का रेशियो चाहिए, एक मुझे फर्स्ट सेकंड का, एक मुझे केवल सेकंड सेकंड का रेशियो चाहिए, तो आप यहाँ पर वैल्यूज आराम से फर्स्ट सेकंड और सेकंड सेकंड रख दीजिए, आपका फटाक से आंसर आएगा। भाई इसके लिए तो 1 लिखोगे, इसके लिए 2 लिखोगे, आपको सेकंड सेकंड चाहिए ना, तो आप इसके लिए 2 लिखोगे, फटाक से आंसर आएगा। यहाँ पर रख दो, क्या दिक्कत है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब मज़ेदार है, सब शानदार है, बस आपको पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे रखो, 1 सेकंड 2 सेकंड सॉल्व करो, कोई दिक्कत नहीं है, क्लियर है। चलिए भाई, तो यदि आपको क्लास में अच्छा लगा है, मज़ा आया, वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा और थोड़ा लेट नाइट भी हो गया है, ठीक है। मुझे भी आज मेरे दोस्त की बर्थडे पार्टी में जाना है, मेरे हिसाब से तो बर्थडे पार्टी हो गई होगी, बट घर तो जाना ही है। तो आपको यदि मज़ा आया है तो एक शेयर ठोक देना, एक लाइक ठोक देना, ठीक है, बस इतना ही कहूँगा मैं तो आपको, बाकी आपकी इच्छा है। यदि आपको पीडीएफ चाहिए जो मैं अब डालूंगा, अभी तक मैंने डालना स्टार्ट नहीं किया क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा है, 2-5 दिन में मैं डालना स्टार्ट कर दूंगा। अलग अलग प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस, अलग अलग पीडीएफ, ये सब यदि आपको चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। संभव बैच की पूरी प्लेलिस्ट चाहिए, कई बार वीडियो मिलते नहीं है लोगों को, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे संभव बैच की आपको प्लेलिस्ट भी मिलेगी। और यदि आपको मन की बात विष्णु सर के साथ करनी है तो आपको टेलीग्राम ग्रुप का एक और ग्रुप मिलेगा, यानी लिंक मिलेगा, और इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा, वहाँ आप मुझे बात कर सकते हैं, मुझसे जुड़ सकते हैं, ठीक है, जहाँ हम दोनों मिल बैठ के करेंगे अच्छी अच्छी बातें, अच्छी अच्छी बातें, ठीक है। तो आज्ञा दीजिए, आज की क्लास में इतना ही होगा। नेक्स्ट कक्षा हमारी लगने वाली है, I think ये वीडियो आपको संडे को मिलेगा, तो नेक्स्ट क्लास का वीडियो आपको मंडे को मिलेगा, है ना, या ट्यूसडे को मिलेगा, देखो कह नहीं सकता क्योंकि शादी सीजन है, मेरे को भी किधर जाना है, तो या तो मंडे को मिल जाएगा वरना ट्यूसडे को जरूर मिलेगा, जहां हम बात करेंगे मोशन अंडर ग्रेविटी की। अब AIRFORCE वालों के भी आता है, navy वालों के भी आता है, लेकिन उनको बताए जाते हैं छोटे स्मॉल कॉन्सेप्ट। मैं बात करूंगा बड़े कॉन्सेप्ट के सवालों की भी, क्योंकि स्मॉल कॉन्सेप्ट के सवाल तो हम कर लेते हैं, फटाक से फॉर्मूला लगा लेते हैं, ट्रिक्स हम रट लेते हैं, लेकिन मैं बात करूंगा मंत्राज की, जहां पे हम आज के बाद से projectile motion, circular motion, rotational motion और फ्लूइड मैकेनिक्स और भी आगे न जाने क्या क्या हम फटाक से सवाल करेंगे, उन कॉन्सेप्ट की बात करने वाले हैं। तो आगे जैसे जैसे चैप्टर पढ़ेंगे वैसे वैसे हमें समझ में आएगा। तो नेक्स्ट क्लास होने वाली है आपकी धुआंधार, और धुआंधार पारी खेलने के लिए हो जाओ तैयार, सही है। चलिए भाई, तो आज्ञा दीजिए आज की क्लास इतने के लिए, ठीक है।
थोड़ी बहुत गलतियां हो जाती है, क्षमा चाहूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।